भारी भरकम बजट में बनकर तैयार हुई तेलुगु सुपरस्टार Jr Ntr की फिल्म देवरा 27 सितंबर को दुनिया भर में रिलीज हो चुकी है। एनटीआर की देवरा ने वर्ल्ड वाइड बम्पर ओपनिंग ली थी। पहले दिन ही कई ब्लॉकबस्टर फिल्मों के रिकॉर्ड तोड़ने वाली देवरा का दूसरे दिन भी बॉक्स ऑफिस पर कहर जारी है। Jr Ntr की इस फिल्म में उनके साथ अहम रोल में बॉलीवुड अदाकारा Janhvi Kapoor हैं। वहीं बॉलीवुड एक्टर सैफ अली खान फिल्म में विलेन की भूमिका निभा रहे हैं। गौरतलब है कि सैफ और जाह्नवी ने इसके जरिए अपना साउथ डेब्यू किया है। तीनों सितारों की इस फिल्म ने पहले दिन बेहतरीन कलेक्शन किया था। वहीं दूसरे दिन भी बॉक्स ऑफिस पर फिल्म का तूफान आया है। आइए जानते हैं कि शनिवार 28 सितंबर को रिलीज के दूसरे दिन देवरा ने कितनी कमाई कर ली है। Jr Ntr और Janhvi Kapoor की फिल्म देवरा को दर्शकों से जबरदस्त रिस्पांस मिला है। शुक्रवार के बाद फिल्म को लेकर दर्शकों के बीच शनिवार को भी जबरदस्त एक्साइटमेंट नजर आ रही है। सैकनिल्क की रिपोर्ट के मुताबिक देवरा ने शनिवार को रात 10:10 तक सभी भाषाओं में 40 करोड़ रुपए का कलेक्शन कर लिया है। हालांकि ये आंकड़े फाइनल नहीं हैं, इनमें बदलाव संभव है। फिल्म रिलीज के दूसरे दिन ही इंडिया में 100 करोड़ रुपए की कमाई पार कर चुकी है। सैकनिल्क की रिपोर्ट के मुताबिक 27 सितंबर को अपने पहले दिन देवरा ने घरेलू बॉक्स ऑफिस पर टोटल 82.5 करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था। सबसे ज्यादा 73.25 करोड़ रुपए तेलुगु वर्जन से कमाए थे। इसके बाद सबसे ज्यादा कमाई हिंदी वर्जन 7.5 करोड़ रुपए से हुई। ओपनिंग डे पर 82.5 करोड़ रुपए और दूसरे दिन 40 करोड़ रुपए के कलेक्शन के बाद देवरा का इंडियन बॉक्स ऑफिस पर टोटल कलेक्शन 122.5 करोड़ रुपए हो चुका है।